नमस्कार आप देखरें नीज़वल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काज़ो नरायन शिवात करेंगी खबरों की वितमंत्री निर्मला सीतरमन की तरफ से पेश्वे बजट को लेकर जनता क्या सोचती है क्या जनता के लिए बजट किफायती है या नहीं इस बात को जानने के लिए देरादून से माई समधाता निश्वी भातिया ने जानी लोगों की राय इस वरान क्या कुछ कहना है लोगों का इस बार के बजट को लेकर सुने नमस्कार आप देख रहे हैं निउस वर्ल्ड इंडिया आज हम मौझूद है उत्राखंड के राजधानी में जिहां जैसा कि आप सब जानते हैं कि बजट दो हजार बाइस और दो हजार तेईस का विट बजट जो है वो अब लगो चुका है उस बजट की पेशी हो चुकी है उसके बाद जो सियासी गलियारों में हल्चल थी वो और ज्यादा तेजी से होने लग गई है जो उत्राखंड के विपक्षी पार्टी है कॉंग्रेस उन्नों ने इस बजट को 2022 विधांसवा चुनाफ के मद्दे नजर रखा गए बजट को ऐलान दिया और कहा है कि ये शायद कहीं ना कहीं एक राजनेतिक दाव पेश है इसके अलावा मैं आपको बता दू कि इस बार बजट की पेशी में क्या-क्या चीजे वह में बदलाव नहीं हुआ और किन-किन चीजों में बदलाव आया है और इसके बाद उत्राखंड की जुनता को क्या लगता है कि उनके लिए बजट किफाईदी है या नहीं इससे भी हम जुनता की राय जानेंगे तो मैं आपको पहले एक बजट का दिखा देती हूँ कि कॉर्परेट टेक्स को अठारा फीजदी से घटाकर पंदरा फीजदी कर दिया गया है यह बहुत बड़ी बात है इसके लावाए इंकम टैक्स लैब में कोई बदलाव नहीं है इसके बाद हम जनता से जान लेते हैं कि उत्राखंड की जनता के लिए बजट या नहीं आपको क्या लगता है कि उत्राखंड की जनता के लिए बजट के फाइदी है क्या या आपको आपके लिए बैनिफीशल होगा या ने बजट खाली कॉर्परेट के लिए और किसों के लिए इन्होंने जो डाइमंड ज्वल्री वगरा पे टेक्स वगरा कम करा है कौन रोज बजट को आप लगों जया करें रहा है कि कुछ बजट को दसमें रोज देंगे जीरो आपbelt लगते हैं कि इस बूरे बजट में से मत् Mozart करणकी जनता के लिए बीए कपन आप के लिए कुछ चीज़ बेशीए कुछ स TVMP बेनिफिचल आने वाले टाइम पे अभी 10 मार्च को पता लग जाएगा कि इनका क्या होने वाला तो आपका वोट भी बदल जाएगा इस तीशें वोट तो बदलेगा ही जो काम करेगा उसको वोट दिया जाएगा तो आपका वोट किसको जाएगा हमारा कॉंग्रेस को है वो आपके लिए बेनिफिचल है या नहीं यह दो परसेंट का बजन है नहीं अच्छा है क्यों आप दस में से कितने नंबर देंगे दो नंबर दो नंबर मैं आप से जानना चाहूंगी कि आपको क्या लगा कि जब बजट की पेशी हो उसके बाद आपके लिए इसमें क् कुछ इसमें relevant है या नहीं जिस तरीके से हम एक start-up है और हम कोशिश करता है किस तरीके से उद्य में तया बढ़ा ही जाए और जो प्रतम द्रिश्टिया दिखते रहा है कि बहुत सारा अच्छा पैसा मार्केट में डाला जा रहा है start-up के लिए नहीं उमीद है कोविट से उबर रहा है market इस वक्त तो बहुत सारी अपेक शाय है और start-up की जिस तरीके से हम बात सुन रहे हैं तो मुझे लगता है कि शायद ये साल काफी अच्छा गुजरे जिस तरीके से पैसा पुश किया जा रहा है start-ups के लिए तो आपका वोट किसको जाएगा इस budget के बाद जी कि वो मेरे साफ से एक individual राय है मद्दान हम definitely करेंगे चेतर के साफ से जो चेतर का एक युवा प्रतिनी दी हो एक अच्छा प्रतिनी दी हो उसको हम वोट करेंगे मेरा वोट इस विदान सभा में नहीं है तो मैं इस पर तो टिपनी नहीं कर सकता फिलाल तो फिर आप किस पार्टी को वोट जिस तरीके से अभी हम देख रहे हैं कि युवा मुख्यमंत्री के नेतरत्म में प्रदेश में सरकार चल रही है और काफी effective काम हुआ है तो मेरे हि आप सभी इस वक्त वापस आ रहे हैं और काफी अच्य तरीके से वापस आ रहे हैं तो आपको मनना है कि बीजेपी इस बार सत्तामें आ सकती है तो अफो l yr ट्रोर क्यों प banda लागे future को देखके लाए गई जैसे कि पहले इंडिया digital currency में अब इडिड़ टिवकृइज कि तरफ जा रहा है झायाए अपनी ही खुट की currency लॉंच कर रहा है बाकी जो भाखर क्रिप्टो करनशी लॉब स्में इसमें तो इसमें यह लोगल कि अपनी ही करन्सी में ज्यादा इन्वेस्ट और ज्यादा खरिदना पसंद करेंगे बजाए की भार की बैनिफिशल होगा इस बार का बज़ेट हो भी सकता है बाकी आगे देखते हैं क्या होगा ताब भी आपने पाश नमबर इसी उमीद को दिये बाकी और भी चीजें जैसे की इसे कम माल को इंपोर्ट इंडिया में किया जा और ही पर सबकूर्ट मैने इससे क्या होगा इंप्लॉइमेंट भी बढ़ेगी और साथी साथ जो बाकी जो इंडिया में अपना एक इलक्ट्रोनिक हब भी बनेगा इस बजट के बाद विचारधारा किस पार्टी की तरह कि उमीद तो यही है कि बीजेपी को जाएगा वाकी आगे तो बीजेपी को आप सपोर्ट करें तो हम आपसे जालना चाहूंगी यही सवाल कि जो अभी नया बजट लॉंच क्या गया है तो इसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है बजट जो नया लॉंच हुआ है उसमें अगर मैं बताओं तो व्यपारियों के लिए तो ऐसा कुछ खास है नहीं उस बजट में में तो किसानों के लिए है और कॉर्परेट के लोगों के लिए है बाकी व्यपारियों के लिए ऐसा कुछ खास है नहीं बजट इस बार आप कितने नंबर देंगे इस बजट को जैसे दो नंबर लेकिन अपने तरफ से तो कोई नंबर नहीं है तो आप अपने भाईचारे के उससे की किसानों ने इतना प्रोटेस्ट किया और उनके लिए जो नई साल कॉंग्रेज लेकिन इस बार अगर आम आन्मी पार्टी अच्छा काम कर पाए तो उन्हें मौकत देना चाहिए नहीं पार्टी को बजट पेशे होने के बाद आपको क्या रियक्शन रहा है कि क्या आपको बजट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यह सेलरीड क्लास को यह रिटार्ड हम लोग जो है सीनियर सिटीजन है हम लोग को कोई बेनिफिट नहीं दिया अपने लिए नेता लोग सारे कुछ फ्री कर लेते हैं हमारी टेक्स लैब तक को नहीं 50,000 एक बढ़ा के दिया इन्होंने सारा बजट जो है यह खाते हैं यह आश कर रहे हैं ने हम लोग को क्या मिला बजट से मिडियम क्लास को क्या मिला कुछ नहीं मिला कि पेट्रोल देख लो कहां जा रहा है डीजल उसमें कुछ नहीं बोले गया सिलिंडर 920 रुपए का अध्मी मीडियम क्लास वाला कहां जाएगा उनके बारे में इनको नहीं सोचना अपने लिए हो सेलरी बढ़ानी हो सब हाथ कड़ा कर देते हैं हम लोग 35-35 साल नौकरी करके आए हमारा पंशन का केस आज भी सुप्रीम कोड में चल रहा है कोई सुनवाई नहीं हो रहे हो इन लों के लिए रातो रात खुल जाता है इन इस पार्टी को वोट जाएगा किसी को नहीं जाएगा नोटा पे बटन जाएगा जए सब घटें ये सब हम लोंको पांच साल मधारी आ जाएंगे वी बोट मांगने लिए हम सुनवाई कहीं नहीं है कहीं सुनवाई नहीं मैं इतना बड़ा सफरह हूं कि मैं आपसे क्या ब सबसे मिल लिया चीप मिनिस्टर आफिस में हुआया कोई सुनवाई नहीं मेरा मकान गिर जाएगा मैं मर जाओंगा किसी और ना हो आप मेरी मकान की फोटो देख सकते आप देख लिए मकान ऐसा हो चुगा लेकिन कहीं ना कहीं जो अभी बजट की मैंने आप से बात करी तो ब आप सपोर्ट कर रहे हैं तो फिर विकास कैसा होगा विकास जो उननीस सो चौसर आप तो पैदा भी नहीं भी होंगी तो 66 साल का चुका हूं उस समय भी हिंदुस्तान रोया था कि नहरू मर गया हिंदुस्तान नहीं चल पाएगा कहा है तो 64 से आज 2022 आं गया है हिंदुस्त तो सिर्म नाम के लिए रह गया है अभी आप अपरल से देखना अभी से माल हर्षी होड़िंग हो चुकी है शुगर अंदर है सिग्रेट अंदर है सब कुछ अंदर है ब्लैक में मिल रही है जिसकी मर्जी आती है अमुल वाला दूद जो है वो साल में तीन बार बढ़ाता है फिस बात इनको किस लिए नंबर दो इस हुआ बड़ी बेब को बनाने का तरीका आगये उड़य वोड देगी हम नहीं देंगे किसी पार्टी को नहीं देंगे तो आप कहीं नहींalf वाले जी मैं सारे कांग्रेस वालीजर कौंसे वालें कांग्रेस के वाली उनकल कर आया है वहिएध दिल्चेस्प की जो जनता है जो व chaुस्त काम करें उनके लिए जो बजेट का पारी 실 shared क का मुझा त्याने कर dużo से और यह कोदेत है कि इस भी होड्यिस जो क्यों हम की काई पल्ड कर सकता है और यह राओन को देखना उत्राख leisureण में व्यपारियों की कुछ 10 लाग संख्या यानि की 100% जनसंख्या में से 11% जनसंख्या सिर्फ और सिर्फ वयपारियों की है और ऐसे में किसी भी पार्टी का इतने बड़े आंकडों को अंदेखा करना कोई छोटी बात नहीं है वही आने वाले विधान सभाद चुनाव को लेकर व्यपारियों की क्या राय है इसे जानने की कोशिश की देरादून से हमारी संवादाता निश्टी भात्यानी इस दोरान व्यपारियों का क्या कुछ कहना है चुनावी महौल को लेकर आपको सुनवाते हैं का है 14 फरवरी को चिनाव का आयोजन होना है और लगतार हम संख्या और आकड़ों पर उन आकड़ों पर बात कर रहे हैं जो इस मतदान की प्रक्रिया में एहम भूमिका निभाएंगे तो उसी भी जब हम आज बजार पहुंचे तो आपको वह बता दे कि वैपारियों की जो भ पार्टी की जीत का ये एक बहुत बड़ा हिस्सा होने वाला है वैपारियों की जीत सबसे महत्वपूर्ण होगी उनके वोट बहुत महत्वपूर्ण होंगे और भाजपा हो या कॉंग्रस या फिर कोई भी अनिदल इस बड़े आंकड़े को कभी भी नजर अंदाज नहीं कर देगा कि उधम सिंग नगर में एक लाख तीन हजार के करीब व्यापारी हैं जिनका मतदान देना और उनके वोट्स बेहत कीमति होंगे और अगर देहरादून की बात की जाए तो देहरादून में भी 44,000 व्यापारी इससद मौजूद है जो बहुत ही बड़ा आंकड़ कि जान वाला है तो इससी के साथ मौन जानना चाहूंगी कि वपारियों का वोट इनик विरे में सब्स्वी जन संख्या में रहता जये तो आपका वट नहीं वहाथ लिए नका बाहता जानन में आगर बातर तो उत्राकंट भी सुरुक्षीत है और देश भी सुरुक्षीत है। क्योंकि योगी और मोदी ही इस देश को सुरुष्टी रहा है। एक एक 171. यह चाहे टो हो को धरृफ ईसको रोका जाए तो धोसरा यह और बहुत सी समस्यांज़ें व्यापारियों Зबस्क्र western बहुत जादे हो गया लिएपारी परिशान है उसको कम गया जाए। व्यापारियों को सुखण सेखिया और पर हम कई भी आपारी و के लिए आयोग बनना चाहिए यह उस आइयोग से भी आपारी यह बीमारी में कोई अकर पोधा परियों के साथ दुलगटना हो गई उनको कोई कंपंसेशन नहीं मिला वह मिलना चाहिए और बहुत समस्तिया बजार की समस्त्या परदन बजार की टादर की समस्या है बढ़ार भी बन नहीं रहा इसमार्ट सिटी के नाम पे दुनिया बर की वोड़ो रखी है सरकार पांच साल रही और सरकार ने काम नी किया बढ़िया और फिर भी इसके हाप बावजूद बीजेपी को वोट वो इसलिए है कि हम बीजेपी के राज में सुरक्षित है बीजेपी को वोट इसलिए देंगे हम चैनल हमें परेशानी जरूर है मगर उस परेशानी से हैं बचे हुए हैं जो परेशानी हमारे लिए पैदा की जा रही है और जितनी भी पार्टिया है वह एक्टूस्टी करण की नीतिया पना रही है और हम 80% गारंटी देते हैं कि सब्सक्राइब की कोशिश की और उन्होंने कितना काम किया क्योंकि आप चुनावा चुके हैं तो इस पर आप बताइए कि क्या काम हुआ मैं यह पूरा हूं कि कांग्रेस ने क्या काम किया आपने लाल चन का नाम लिया ठीक है उन्होंने किया हुआ जिसके लिए का यहां तो जमीनिस्टर पे तो कोई निजर नहीं आया उन्होंने बात करी कि चुनाव में अगर हम जीतते हैं तो हमने काफी जादा वेपारियों के लिए सोच रखा है प्लान बना रखे सोच रखा है ना सोचा तो नहीं हरी जरावत कह रहे है कि हम गैर सेंड को राजधानी बनाएंगे जब थे तब क्यों नहीं बनाई आज चुनाव है इसलिए वो बोल रहे है ना ऐसा है ना इस समय तो लॉलीपाप हर को ही समा देगा आपको हम लैप टॉप भी दे देंगे ह कि अजेए नेता अपनी जेटसे दे रहे है यह हमारे आपके तो पैसा है जो हम ट्रॉपें देते हैं इस बार वियपार्यों का उर्ट किसको जाना बहुत सको जारा है एक सोच बना रहे है बीजेपी एक तो दो मंदल बने वहना एक कांग्रेसी एक बीजेपी कि ए मनोज जो है वो तो भीजय पी में जा रहा है उगति संख्या कित्ती होगी संख्या है विश्य तो हजारों के संख्या में भी वोहां टहीं आ रहे है और आप भी उसी में नहीं है कि क्या वजह है जो बीजे पी को आप वोट? कुषक ते हैं कि समस्या है यह चुन इसका लाब 252 है तो का पुलिस वाला आता है तो वह बेजदेटि करके चला जाता है ख़पारियों कहीं सुनवाइं नहीं है कोई सी संपोरा कार्ण जाए फ़र भी आपव बीजेबी को जिताएंगे वोट तो देने पढ़ता है लोगो कोई भी किसी को भी देदे वोट आम जनता के लिए उसकी जहां देली के अंदर उन्होंने बहुत अच्छा इसकूल पे स्वास पे और शिक्षा पे और महिलाओ पे हर उन्हों पर्टि आमजी पार्टी देली के अंदर काम अच्छा कर रहेंगे वाद हो रहते हैं कोई विश्वास ही निहीं है क्या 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 किया एक टैसे लहां पर की सद्रस्छें कई पर गड़ा यह कहीं पर कुछ है आप दिखा सकते हैं सडकों पे लोग पिछे आधे 6 माहे पहले इन्हों का सब्सक्राइब बना रहे हैं कोई लगा उसके अंदर एक लेडिस गिरी उनके प्यार में चोट लगी उस लेडिस के गर में कोई कमाने वाला है नहीं सरकार देखने नहीं आरी क्या हम स्मार्ट सिटी का बजारी यह बजार में ता एक टाइम पे इतनी सी जग अपर मौझूद रहते हैं कोई सविदा नहीं मिल रही है नहीं कुछ नहीं मिल रही है चाहते क्या वैसे सरकार जीए आ चाहिए आप महल देख सकते कि सबका मानना यह है कि बीजेपी के वोटर्स जादा है दो पार्ट्स में जो वेपारी है वो बढ़ चुके हैं एक बीज संगठन बन चुका है और लेकिन कहीं ना कहीं उसमें भी आमानमी पार्टी के एक-दो जो व्यपारी थे उन्होंने बातचीत की और उनका मानना एक अगर आमानमी पार्टी की सरकार उत्राखंड में आती है तो यहां की दशा बदल देगी नक्षा बदल देगी और वह इमान दिल्चस्प है और लगातरम ने विपारियों सो बातचीत करके ये एक कंक्लूजन निकाला है कि इस वक्त बीजेपी के वोटर्स जो है विपारियों में ज्यादा देखने को मिले हैं यानि की जो 11 प्रतीश जनसंख्या विपारियों की है वो पूरी काया पलट कर सकती है सब तहा पहले कोरोना वारस का ओमिक्रोन स्वरूप सामने आने के बाद से अब तक संक्रमन के 9 करोड से ज़्यादा मामने सामने आ चुके हैं जो कि 2020 में सामने आए कुल मामनों से ज्यादा है गौरतल अब है कि साल 2020 में COVID-19 महामारी की शिवात हुई थी WHA के महाले देशक ने आगरे किया है कि ओमिक्रोन वारस के अन्य स्वरूपों जितना घातक नहीं है फिर भी से बचका रहने की ज़रूद बहुत ज़्यादा है उन्होंने कहा कि दुनिया भर के जादेतर शेतरों से मौतों की संख्या में बढ़ होतरी की बेहत डराने वाल इह बढ़ आरी है More than were reported in the whole of 2020. We are now starting to see a very worrying increase in deaths in most regions of the world. We are concerned that a narrative has taken hold in some countries that because of vaccines and because of Omicron's high transmissibility and lower severity, preventing transmission is no longer possible and no longer necessary. उत्राखन में आने वाले विधानसभाद चुनाव के मद्दे नजर परवेक्षक जवेर सिंग आर्यनी सेक्टर और जोनल मजिस्ट्रेट की नगर निगम सभागार में बैठक ली. इस दुरान चुनाव शांते पूर्ण तरीके से संपन कराने के लिए अपनी अपनी जिम्मेदारियां इमानदारी से निभाने की बाद परवेक्षक ने कही है. इसे के साथी सबी को आवशक दिशान नर्देश पी दिये गए. मंगलवार को नगर निगम सभागार में आजित बैठक के दौरान जोनल और सेक्टर मजिस्ट्रेट को बैठक के दौरान परवेक्षक जैवे सिंगारे ने बताए कि चनाव आयोग ने 11 फरवरी तक किसी भी प्रकार की राजनितिक रहली धरने प्रदर्शन पर रोक और इस बैठक का जो उदेश है था हमारे जितने भी सेक्टर मेजिस्ट्रेट हैं जूर्नल मेजिस्ट्रेट सेया रोम होदे हैं FST, SST टीम जितनी भी निर्वाचन कारम में लगी हैं उन सब को दिशा निर्देश दिये गए हैं कि किस तरह से निर्वाचन जो हम कराएंगे वो निस्पक्ष कराएंगे और निर्विवादित रुप से संपन्न कराएंगे वो क्यों देश इसका हैं इसलिए देगे शादी विवा ये जो है इसके संबन में विवाचन समारों में जाने पर ऐसा बैन जैसी तो कोई गाइडलाइन हमें प्राप्त नहीं हुई है लेकिन हाँ यदि उस दोरान उनके दोरा कोई प्रचार पसार किया जाता है तो उस पर जोर हमारी अपिस्टी में गरा ठान रखी हुई हुई रुद प्रियाग में विधान सभा चुनाव में जोर आजमाईश का दोर शुरू हो गया है जन प्रतिनिधियों के साथ ही अन्य दलों के लोगों को पार्टी में श्वामिल करवाय जा रहा है जिससे प्रत्याशी के पक्ष में महाल बन सके और लोगों तक संदेश पहुँ गड़पती वेंडिंग पॉइंट अगस्ते मुनी में आये जित कार्क्रा में जन प्रतिनिधियों और अन्य लोगों को पार्टी में श्वामिल किया गया का और प्रियतन की अपार संभा होना है यहां पे जड़ी बूटी है जैवी खेती है तो इस तरह से हो मिस्टे का है तो उसको यहां पे करने का हमारा प्रोग्राम है वाजपा में सामिल होने का जो मेरा मुख्या बेश है वो जो हमारे मानिया प्रधान मंत्री नैंदर मोधी जी है उनके कारियों को जो हमने देखा और जो अभी वह इखं़ समय में हमारे युवा मुख्यमंत्री मुख्याम्म श्मारे जी जो उन्होंने किया है उसको देखते हुए पार्टी की पिचारधारय को देखते हुए मैं बाजपा में समय को avon हमारी जो भाजबा की पत्काइसी है सेमधी सहला रानी रावाजी इस बार हम उनके लिए तनमन धन से और उनको बड़े मार्जन से जितारे में हम अपना योगदान दो छो आदरनी मुख्य मंतरी जी है उनको दिखते हुए मैं बहुत प्रहबित वा और आजम लोगों ने भाड़ी जंता पाटी जोइन करी है और इसी तोर पर ये कि हम लोग भी काम करेंगे और पाटिक्राइब देंगे और बिदान सवाच उनाओं में अपनी पूर्ण भागेदार निभाएंगे और इसे के साथ फिलाल खबरों में ताहिया आप बने रहें नीज्वल इंडिया के साथ